जिन लोगों पर यह दुनिया अक्सर हंसा करती है वही लोग आगे चलकर इतिहास रचते हैं। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त Kavi Aadi Ganesh. साथियों, विधिवत रूप से आज हम काव्यशास्त्र का श्री गणेश करने जा रहे हैं। उससे पहले एक दो बात आप जान लीजिए कि जो ये काव्यशास्त्र की कक्षाएं मैं प्रारंभ कर रहा हूँ, कंप्लीट 2nd grade के अंदर जो जो टॉपिक लगते हैं काव्यशास्त्र के अंदर वो कंप्लीट होंगे, और साथ ही साथ में जो स्नातकोत्तर वाला पाठ्यक्रम है, वक्रोक्ति सिद्धांत, लोजाइंस का सिद्धांत, ये सारे के सारे सिद्धांत में काव्यशास्त्र, ये भारतीय काव्यशास्त्र होने के बाद में उनको भी मैं साथ ही करवा दूंगा, ताकि आपका 1st grade का और 2nd grade का दोनों आपका कंप्लीट हो जाएगा। और यकीन दिलाता हूँ, कक्षाएं अपनी बिल्कुल टू द पॉइंट होगी और बहुत बेहतरीन ढंग से होगी, जहाँ से यूँ कहें कि कुछ छोड़ेंगे नहीं हम, और कुछ छोड़ेंगे नहीं तो फिर सवाल बाहर से जाने का कोई सवाल पैदा नहीं होता। बिल्कुल गजब के तरीके से पढ़ाएंगे। अनुरोध आपसे इतना ही रहेगा, मैं पूरी ईमानदारी के साथ, समर्पण के साथ आपको ये मैटर प्रोवाइड करवा रहा हूँ, अध्यापन करवा रहा हूँ, तो आप भी थोड़ा सा सहयोग कीजिए। वीडियो को लाइक किया करें हमेशा। दूसरी बात, सभी दोस्तों के साथ शेयर किया करें, फेसबुक व्हाट्सअप स्टेटस पर लगाया करें आप, और अपने क्षेत्र के जितने भी साथी हैं प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने वाले, चाहे वो 1st grade, 2nd grade, KVS, DSSB, तमाम साथियों को बताया करें कि इस चैनल पर बहुत ही उपयोगी जानकारी दी जा रही है। तीसरी बात, पहली बार देख रहे हैं आप तो सब्सक्राइब कीजिए और घंटी वाले निशान पर क्लिक कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन लिखा हुआ आता है उस पर क्लिक कीजिए, ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। ठीक, कई बार नोटिफिकेशन नहीं जाता। अगली बात, टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, Kavi Aadi Ganesh हिंदी, हिंदी आपको देवनागरी में लिखना है, बाकी डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हो। और वहां से ज्वाइन नहीं हो रहा हो, एरर आ रहा हो, तो Kavi Aadi Ganesh हिंदी सर्च करना, जिस पर 2300 से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, 2300 से ज़्यादा लोग, उसी चैनल को आपको ज्वाइन है जो करना टेलीग्राम पर, तो वहाँ पर भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ में देता रहता हूँ। तो ये थी अपनी मुख्य बातें। अब प्रारंभ करते हैं काव्यशास्त्र के परिचय को। सबसे पहले बात करते हैं हम काव्यशास्त्र के परिचय की, ठीक है। फिर काव्यशास्त्र के अंदर कौन-कौन से सिद्धांत है प्रमुख, उनकी बात करेंगे, और फिर हम बात करेंगे काव्यशास्त्र के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती है स्नातक स्तर में और स्नातकोत्तर स्तर में। देखिए साथियों, परिचय की हम बात करें कि काव्यशास्त्र क्या है, किसे कह सकते हैं हम काव्यशास्त्र। आप एक एक चीज़ साथ में नोट करते चलिएगा, और नोट नहीं करते हैं तो फिर आपकी इच्छा है, आप सुनते चलिएगा, समझते चलिएगा। ऐसा शास्त्र, काव्यशास्त्र यानी ऐसा शास्त्र जिसमें जिसमें काव्य के भेद, ऐसा शास्त्र जिसमें क्या काव्य के भेद, काव्य के भेद एवं एवं रूपों का, एवं रूपों का क्या हो, विस्तार से वर्णन हो। विस्तार से क्या हो, विस्तार से वर्णन हो। तो ऐसा शास्त्र जिसमें काव्य के भेद और उसके रूपों का क्या हो, विस्तार से वर्णन हो, वर्णन किया गया हो, वो क्या है, काव्यशास्त्र है। यूं हम आगे बात करें और काव्यशास्त्र के अंदर, तो साथियों काव्य और साहित्य का दर्शन, काव्यशास्त्र क्या है, काव्य और साहित्य का दर्शन तथा विज्ञान है क्या, काव्यशास्त्र। और युगानुरूप, समयानुरूप, समयानुसार काव्यशास्त्र के अंदर क्या है, समयानुसार क्या है, परिस्थितियों के अनुसार समयानुसार क्या है, कथ्य और शिल्प है जो इसका बदलता रहा है, शिल्प और कथ्य है जो बदलता रहा है। काव्यशास्त्र के पुराने नाम, पुराने नाम या कह सकते हैं अन्य नाम। काव्यशास्त्र जो है पुराने समय में साहित्य शास्त्र के नाम से, पुराने नामों में हम बात करें या अन्य नामों में बात करें तो साहित्य शास्त्र के नाम से, अलंकार शास्त्र के नाम से, साहित्य शास्त्र, अलंकार शास्त्र, और हम बात करें, हम कह सकते हैं समीक्षा शास्त्र, समीक्षा शास्त्र, इस रूप में भी जाना जाता रहा है, जाना जाता रहा है। ठीक है, तो पुराने नामों में हम बात करें तो काव्यशास्त्र को, जिसे हम आज काव्यशास्त्र कहते हैं, वो साहित्य शास्त्र, अलंकार शास्त्र, समीक्षा शास्त्र, इन सभी नामों से जाना जाता रहा है। ठीक है, तो ये तो हुआ अपनी काव्यशास्त्र का थोड़ा सा एक परिभाषा के रूप में हम देखें तो वो। अब काव्यशास्त्र के जो मुख्यतः छह सिद्धांत मिलते हैं हमें, काव्यशास्त्र के और इतिहास की हम चर्चा करें तो छह सिद्धांत मिलते हैं मुख्य रूप से। बाकी तो हम परिवर्तन काल, प्रतिपादन काल, व्याख्या काल, भाषा विशेष काल और बांट सकते हैं, लेकिन परीक्षा की दृष्टि से हम टू द पॉइंट बात करें जहां से सीधे सीधे सवाल पूछे जाते हैं, तो काव्यशास्त्र के छह सिद्धांत लिखिए आप। काव्यशास्त्र के छह सिद्धांत।
जहां से सीधा सीधा सवाल पूछा जाता है और सवाल कैसे पूछा जाता है और क्या पूछा गया है वो भी मैं आपको बताता चलूँगा। काव्यशास्त्र के सिद्धांत, और वो भी कितने कितनों की बात करेंगे हम, छह की, ठीक है। काव्यशास्त्र के सिद्धांतों की सबसे पहला लिखिए विस्तार से, जब हम आगे पर्टिकुलर एक एक सिद्धांत में आते जाएंगे तो और विस्तार से देखेंगे, लेकिन यहाँ पर परिचय के तौर पर हम देख रहे हैं काव्यशास्त्र के सिद्धांतों के छह में। तो सबसे पहला लिखिए आप रस संप्रदाय। पहला कौन सा संप्रदाय अपने? रस संप्रदाय। रस संप्रदाय लिख लिए। प्रवर्तक की बात आए तो प्रवर्तक कौन? आचार्य भरत मुनि। रस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन? आचार्य भरत मुनि साहब। रस संप्रदाय कौन? आचार्य भरत मुनि साहब हो गए, ठीक है। समय काल पूछ लिया जाता है इनका। समय काल की हम बात करें, प्रवर्तक तो सीधे सीधे पूछे जाते रही हैं कि रस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, तो याद रखना है भरत मुनि। समय काल पूछा जाता है तो अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग बताया, लेकिन तीन ईस्वी पूर्व से तीन ईस्वी पूर्व से दो ईस्वी इनका समय काल है जो माना जाता है। किसका? अपने भरत मुनि साहब का। और प्रमुख रचना जो है इनकी, प्रमुख रचना की हम बात करें तो कौन सी है भरत मुनि साहब की? पहले सिद्धांत के अंदर अपने रस संप्रदाय के अंदर वो है नाट्यशास्त्र। नाट्यशास्त्र, ठीक है, माफ करें साथियों। काव्य शास्त्र के सिद्धांतों में छह सिद्धांत देखेंगे परिचय के तौर पर, जिसमें पहला रस सिद्धांत आता है, प्रवर्तक आते हैं भरत मुनि साहब। समयकाल की बात आए तीन ईस्वी पूर्व से दो ईस्वी तक, ठीक है। और रचना इनकी बात करें तो नाट्य शास्त्र। आगे हम जैसे जैसे बढ़ेंगे रस संप्रदाय के अंदर आएंगे तो भरत मुनि साहब का और अन्य रचनाकारों का नाट्यशास्त्र में क्या कुछ चीज़ें हैं उनका और विस्तार से हम बाद में परिचय देख लेंगे। और अगला आता है अलंकार संप्रदाय। दूसरा सिद्धांत में लिखिए दो नंबर पे अलंकार संप्रदाय। और आपको ये मेरे द्वारा अध्यापन ज़बरदस्त लग रहा है, मज़ा आ रहा है और आपको लग रहा है कि वाकई में क्वालिटी के साथ में, गुणवत्ता के साथ में कोई चीज़ है जो आपको उपलब्ध हो रही है और वो भी निःशुल्क, तो आप है जो अपने क्षेत्र के सभी साथियों को है जो जोड़ना है, शेयर करके बताना है कि इस चैनल पर यह काम हो रहा है। अलंकार संप्रदाय प्रवर्तक कौन? आचार्य भामह।
प्रवर्तक कौन? आचार्य भामह। साथ साथ में आप है जो दोहराते जाएं मन मन के अंदर और बोलकर दोहराएं तो और अच्छी बात है। प्रवर्तक कौन? आचार्य भामह। किसके? अलंकार संप्रदाय के। ठीक है, समय की बात आए इनके समय काल की, तो समय काल की बात आए तो आपको लिखना है छठवीं शताब्दी, छठवीं शताब्दी। भामह साहब की बात आए तो कौन सी शताब्दी? छठवीं शताब्दी। ठीक है मामला। अब इनके ग्रंथ की बात आए, ग्रंथ की बात आए प्रमुख की, तो वो है काव्यालंकार। काव्यालंकार, काव्यालंकार। ठीक है, अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक कौन? भामह, छठवीं शताब्दी, और ग्रंथ कौन सा? काव्यालंकार। ठीक है, दो संप्रदाय निपटा दिए, रस और अलंकार। तीसरा देखिए रीति संप्रदाय। तीसरा लिखिए रीति, रीति, रीति संप्रदाय, रीति ढंग कह सकते हैं। प्रवर्तक कौन? प्रवर्तक कौन? वामन, आचार्य वामन। रीति के प्रवर्तक कौन? वामन। रीति के प्रवर्तक कौन? वामन। समय, समय काल की बात आए तो आठवीं शताब्दी, समय आठवीं शताब्दी। ठीक है मामला। और रचना की बात आए, ग्रंथ की बात आए प्रमुख, तो ग्रंथ मिलता है इनका काव्यालंकार सूत्रवृत्ति, काव्यालंकार सूत्रवृत्ति, काव्यालंकार सूत्रवृत्ति। ठीक है, काव्यालंकार सूत्रवृत्ति। तीन संप्रदाय हो गए। अगला देखिए, बात करते हैं चौथे सिद्धांत की, चौथे संप्रदाय की। चार नंबर डालिए। चार नंबर में क्या आ जाएगा? ध्वनि संप्रदाय, ध्वनि, ध्वनि संप्रदाय। और ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक कौन? प्रवर्तक कौन हो जाएंगे ध्वनि संप्रदाय के? ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक हो जाएंगे साहब अपने आनंदवर्धन। आनंद ध्वनि, ध्वनि को सुनकर क्या आता है? आनंद आता है। तो क्या हो जाएगा प्रवर्तक? आनंदवर्धन साहब, आनंद वर्धन, ठीक है। समय की बात करें हम इनकी, समय काल भी पूछा जाता रहा है। कोट वाले में दे दिया, एक तरफ दे दिया वामन, फिर दे दिया भरत मुनि, फिर दे दिया अपने ये आनंदवर्धन, भामह, और सामने लिख दिया समय क्रम, छठवीं शताब्दी, आठवीं, नौवीं, इस प्रकार से। तो आपको मिलान करने वाला भी सवाल बन सकता है यहाँ से, बहुत अच्छा। समय की बात करें, ध्वनि संप्रदाय आनंदवर्धन साहब की नौवीं शताब्दी, कौन सी? नौवीं शताब्दी, ठीक है मामला, नौवीं शताब्दी, आनंदवर्धन साहब नौवीं शताब्दी। ग्रंथ की बात करें, इनकी प्रमुख रचना की बात करें तो वो आती है कौन सी? ध्वन्यालोक, ध्वन्यालोक, ठीक है मामला, क्या आती है? ध्वन्यालोक। ये हो गए अपने चार। पांचवा आता है, पांच नंबर पर लिखिए वक्रोक्ति संप्रदाय। ये काव्यशास्त्र के छह सिद्धांत बात करें प्रमुख, उनमें पांचवा सिद्धांत आता है, पांचवा संप्रदाय आता है वक्रोक्ति संप्रदाय। लिखिए वक्रोक्ति, और वक्रोक्ति वगैरह क्या होता है डिटेल से हम आगे देखेंगे। वक्रोक्ति संप्रदाय, एक मिनट, वक्रोक्ति संप्रदाय, ठीक है। कौन है इसके प्रवर्तक वक्रोक्ति के? वक्रोक्ति के प्रवर्तक हो जाएंगे साहब आपके आचार्य कुंतक। कौन हो जाएंगे? आचार्य कुंतक महोदय, आचार्य कुंतक। समय की बात करें कुंतक साहब के, समय हो जाएगा आपके दसवीं शताब्दी, दसवीं शताब्दी, ठीक है। और रचना की बात करें, ग्रंथ की बात करें हम इनके, तो वो है वक्रोक्ति जीवितम। क्या हो जाएगा? वक्रोक्ति, वक्रोक्ति जीवितम, किसका? कुंतक साहब का वक्रोक्ति जीवितम। पांच हो गए। छठा, और उससे पहले एक बात और बता दूं मैं आपको, छठा संप्रदाय, चलो पहले लिख लो फिर <coughs> बता दूंगा। छठा और आखिरी संप्रदाय है अपने, छठा और आखिरी संप्रदाय है औचित्य संप्रदाय। कौन सा?
औचित्य, औचित्य संप्रदाय, औचित्य संप्रदाय। जो मैं आपको छह सिद्धांत लिखवा रहा हूँ, संप्रदाय लिखवा रहा हूँ, यहाँ से डायरेक्ट है जो बहुत बार सवाल पूछा गया है, हर एक से डायरेक्ट, बिल्कुल सीधा। प्रवर्तक कौन? प्रवर्तक कौन हो जाएगा? आचार्य क्षेमेंद्र। प्रवर्तक औचित्य संप्रदाय का आचार्य क्षेमेंद्र, ठीक है, आचार्य क्षेमेंद्र। समय, समय क्या होगा? ग्यारहवीं शताब्दी। क्या हो जाएगा? ग्यारहवीं शताब्दी, ठीक है। और इनके ग्रंथ की हम बात करें, रचना की हम बात करें, तो वो है अपने औचित्य विचार चर्चा, औचित्य, औचित्य विचार चर्चा, औचित्य विचार चर्चा। ये थे अपने छह सिद्धांत संप्रदाय। देख लीजिए, फटाफट बता देता हूं मैं आपको। पहला रस संप्रदाय, प्रवर्तक भरतमुनि, समयकाल तीन ईस्वी पूर्व से दो ईस्वी, प्रमुख रचना नाट्यशास्त्र। अगला <coughs> माफ करें, अलंकार संप्रदाय, अलंकार के प्रवर्तक भामह, छठवीं शताब्दी, ग्रंथ काव्यालंकार। तीसरा रीति संप्रदाय, प्रवर्तक रीति के आचार्य वामन साहब, समय आठवीं शताब्दी, ग्रंथ काव्यालंकार सूत्रवृत्ति। अगला ध्वनि संप्रदाय, ध्वनि संप्रदाय, ध्वनि में क्या आता है? आनंद आता है, आनंदवर्धन प्रवर्तक, नवीं शताब्दी, ध्वनि नी से नौ, नवीं शताब्दी, और ग्रंथ ध्वन्यालोक, ठीक है मामला। पांचवा वक्रोक्ति संप्रदाय, वक्रोक्ति कौन? कुंतक, वक्रोक्ति कुंतक, ठीक है, कुंतक हो गए, समय दसवीं शताब्दी, ग्रंथ वक्रोक्ति जीवितम। छठा और आखिरी सिद्धांत औचित्य संप्रदाय, प्रवर्तक आचार्य क्षेमेंद्र, समय ग्यारहवीं शताब्दी और ग्रंथ औचित्य विचार चर्चा, औचित्य विचार चर्चा। ये तो हो गए अपने छह संप्रदाय। अब काव्यशास्त्र के अंदर क्या-क्या पढ़ेंगे हम आने वाले समय में, काव्यशास्त्र के अंदर क्या-क्या पढ़ेंगे वो मैं आपको परिचय के अंदर डिटेल दे देता हूँ। आने वाले समय में 1st grade और 2nd grade और 1st grade में, ठीक है, 2nd grade और 1st grade के अंदर क्या-क्या चीज़ें हम पढ़ेंगे काव्यशास्त्र के अंतर्गत वो मैं आपको बता देता हूँ। जिनमें आप लिखिए, सबसे पहले स्नातक स्तर में हम बात करें तो स्नातक स्तर में हम बात करें तो स्नातक स्तर में हम देखेंगे सबसे पहले, यानी कि सबसे पहले तो अलंकार वगैरह देखेंगे, लेकिन स्नातक स्तर में हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे। अलंकार पढ़ेंगे एक तो, स्नातक स्तर में, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ, अलंकार पढ़ेंगे। दूसरा हम पढ़ेंगे रस, छंद पढ़ेंगे, अलंकार, रस, छंद, और हम पढ़ेंगे शब्द शक्ति, शब्द शक्ति। हम देखेंगे आगे काव्य गुण, काव्य गुण, ठीक है। तो स्नातक में तो हम अलंकार देखेंगे, रस देखेंगे, छंद देखेंगे, शब्द शक्ति देखेंगे, काव्य <coughs> माफ करें, काव्य गुण देखेंगे। तो 2nd grade का कंप्लीट होगा। साथ में ही इसी के साथ में मैं आपको 1st grade का भी करवा दूंगा काव्यशास्त्र, ताकि आपके लिए अच्छा रहेगा। और स्नातक स्नातकोत्तर स्तर में हम देखेंगे काव्य के लक्षण देखेंगे। स्नातकोत्तर स्तर में हम बात करूं मैं यहाँ पर, स्नातकोत्तर स्तर में हम बात करूं यहाँ पर मैं आपके, तो हम देखेंगे क्या क्या चीज़ें, काव्य के लक्षण देखेंगे। एक तो काव्य लक्षण देखेंगे और काव्य हेतु देखेंगे, काव्य हेतु, काव्य प्रयोजन, काव्य प्रयोजन देखेंगे। इसके बाद में रस निष्पत्ति देखेंगे, रस निष्पत्ति, यूं समझ लीजिए कि सारी चीज़ें। साधारणीकरण देखेंगे कि साधारणीकरण क्या होता है, साधारणीकरण। उसके बाद में हम बात करेंगे वक्रोक्ति सिद्धांत की। देखिए रस वगैरह, छंद वगैरह ये इसमें आ गया अपने स्नातक में। वक्रोक्ति सिद्धांत को देखेंगे, अरस्तु का अनुकरण देखेंगे, अरस्तु का अरस्तु का जो अनुकरण सिद्धांत है उसको देखेंगे, लोजाइनस का उदात्त तत्व है वो देखेंगे, लोजाइनस का कौन सा उदात्त उदात्त तत्व है उसको देखेंगे, और मार्क्सवाद को देखेंगे। यानी कि भारतीय और पाश्चात्य दोनों जो काव्यशास्त्र के अंग हैं वो सारा आपको कंप्लीट करवाया जाएगा। अब आपसे एक अनुरोध है, अनुरोध ये है, इंपॉर्टेंट सूचना ये कि मैं आपसे किसी भी प्रकार का कोई चार्ज तो कर नहीं रहा हूँ कि ये शुल्क दो मुझे, सारा कुछ मामला फ्री ऑफ कॉस्ट है। फिर भी आप अगर आप मेरा सहयोग करना चाहते हैं कि इतनी श्रेष्ठ तरीके से क्लासेज मिल रही है बेस्ट तरीके से, तो सर का कुछ सहयोग कर सकते हैं आर्थिक रूप से। जहाँ बाहर सात सात आठ आठ हज़ार रुपये में क्लासेज मिल रही है, आपको जितना भी सहयोग करना चाहिए कोई ज़रूरी नहीं आपकी, और वो भी सहयोग करो तो करो, नहीं करो तो आपकी इच्छा है। गूगल पे, गूगल पे और फ़ोन पे ये मेरे नंबर हैं nine zero two four one double zero nine eight four. इन पर आप गूगल पे या फ़ोन पे जो भी आप सहयोग राशि करना चाहते हो, आप अपनी इच्छा से करो तो भी अच्छी बात है, नहीं करो तो भी अच्छी बात है, वो कोई दिक्कत नहीं। आपका अगर मन करता है कि सर अच्छा पढ़ा रहे हैं तो सर का हमें सहयोग करना चाहिए, तो ये मेरे गूगल पे और फ़ोन पे नंबर है, इन पे कॉल वगैरह नहीं करें आप, न कॉल वगैरह आएगा। नब्बे चौबीस सौ नौ सौ चौरासी। और इनके अलावा कोई भी आपसे अगर रुपए मांगता है मेरे नाम से तो सारे के सारे फर्जी हैं, यूँ समझ लीजिएगा आप। मैं पहली बार आपसे सहयोग मांग रहा हूँ, अगर आप करना चाहें तो कीजिएगा, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, दबाव नहीं कोई। Nine zero two four one double zero nine eight four ये मेरे गूगल पे फ़ोन पे नंबर है, इस पर आप सहयोग राशि जो चाहें वो भेज सकते हैं, नहीं भेजें तो भी कोई बात नहीं। एक अनुरोध और, अब आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं किया अभी तक शेयर कर दीजिए सभी दोस्तों के साथ में, अपने क्षेत्र के सभी दोस्तों को जोड़े। और पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन क्लिक कीजिए, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।